Welcome to my channel zoom study. हमारी आज की वीडियो में हम जो धार्मिक आंदोलन हुए उनके बारे में पढ़ेंगे। धार्मिक आंदोलनों में जो है जैन और बौद्ध, ये दो धर्म हमें देखने को मिलते हैं जो कि सर्वाधिक लोकप्रिय थे। धार्मिक आंदोलन एवं विचारधाराओं का आविर्भाव छठवीं सदी ईसा पूर्व के आसपास हुआ। बौद्ध ग्रंथों में इनकी संख्या कितनी? बासठ बताई गई है तथा जैन ग्रंथों में तीन सौ अड़सठ इनकी संख्या बताई गई है, जो महात्मा बुद्ध के उदय के पूर्व समाज में विद्यमान थे। इन धार्मिक आंदोलन में जैन एवं बौद्ध धर्म अधिक लोकप्रिय एवं चिरस्थायी बने रहे। जैन धर्म, जैन शब्द जिन से बना है, जिनका अर्थ क्या होता है? विजेता होता है, अर्थात जो इंद्रियों पर जीत प्राप्त कर लेता है उसे जैन कहा जाता है। और कर्म और अहिंसा के समर्थक होने के कारण जो ये जैन धर्म है तो इसको प्रारंभ में क्या माना जाता था? बौद्ध धर्म की ही एक शाखा इसको माना जाता था। भगवती सूत्र, कल्प सूत्र तथा परिशिष्ट परमन नामक ग्रंथ में प्रारंभिक जैन धर्म का इतिहास मिलता है। ऋषभ ऋग्वेद में ऋषभ और अरिष्टनेमी दो तीर्थंकरों की चर्चा हुई है। इनका प्रतीक क्या है? सांड और हाथी। जो ऋग्वेद है उसमें हमें ये दो तीर्थंकर हैं, ऋषभ और ऋषभदेव और अरिष्टनेमी, इन दो की चर्चा उसमें हुई है। फिर दो जैन तीर्थंकरों पार्श्वनाथ एवं वर्धमान के अतिरिक्त परंपरा में लिखित शेष सभी तीर्थंकर क्या हैं? पौराणिक हैं। फिर आते हैं यहाँ ऋषभदेव। ऋषभदेव को जैन धर्म के संस्थापक, प्रवर्तक एवं पहले तीर्थंकर के रूप में यहाँ जाना जाता है। इनकी मृत्यु क्या हुई थी? अटवाए। कहाँ है ये? कैलाश पर्वत पर इनकी मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट है पार्श्वनाथ। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ ने चार महाव्रतों का प्रतिपादन किया: अहिंसा, सत्य, अपरिग्रह एवं अस्तेय। इन्होंने सर्वाधिक महत्व अहिंसा को दिया। पार्श्वनाथ की प्रथम अनुयायी जो थी वो कौन थी? उनकी माता वामा तथा पत्नी प्रभावती थी। और जो इनके चार ये महाव्रत थे, देखिए इसमें है अहिंसा मतलब हिंसा नहीं करना, सत्य सच बोलना, अपरिग्रह मतलब आवश्यकता से अधिक वस्तुओं का संग्रह ना करना, अस्तेय मतलब चोरी ना करना। ये चार इनके जो थे महाव्रत थे। बाद में जो है महावीर स्वामी ने इसमें एक पांचवा महाव्रत जोड़ा था, ब्रह्मचर्य।
फिर आते हैं महावीर। चौबीसवें तीर्थंकर एवं जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक के रूप में महावीर स्वामी जाने जाते हैं। इनका जन्म कब हुआ था? 540 ईसा पूर्व इनका जन्म हुआ था। किस स्थान पर हुआ था? वैशाली के निकट कुंड ग्राम में इनका जन्म हुआ था। इनके बचपन का नाम क्या था? देखिए, इनके बचपन का नाम वर्धमान था। किस वर्ण के थे ये? क्षत्रिय वर्ण के थे। किस कुल के थे? ज्ञात्रिक कुल के थे ये। इनके पिता का नाम क्या था? सिद्धार्थ था, जो कि वज्जी संघ के प्रमुख सदस्य थे। इनकी माता का नाम क्या था? त्रिशला अथवा विदेह दत्ता। वैशाली के लिच्छवी कुल के प्रमुख चेटक की बहन थी जो इनकी माता थी। और पत्नी का नाम क्या था इनकी? यशोदा था। पुत्री कौन थी? प्रियदर्शना इनकी पुत्री का नाम था। और इनका विवाह किसके साथ हुआ था? जमाली नामक एक क्षत्रिय के साथ इनका विवाह हुआ था। और देखिए, संन्यासी कब हुए थे ये? तीस वर्ष की अवस्था में जो थे ये संन्यासी हुए थे। और किससे आज्ञा ली थी इन्होंने? अपने बड़े भाई नंदीवर्धन से आज्ञा लेकर जो है इन्होंने घर को त्यागा था। और इनके गुरु कौन थे? देखिए, तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ जो थे वो इनके गुरु थे। प्रथम शिष्य कौन थे? इनके दामाद जमाली थे। इनकी बेटी जो थी विदेह दत्ता, उनके ये पति थे। तेरह महीने के उपरांत महावीर पूर्णतया वस्त्र त्याग कर नग्न रहने लगे थे। ज्ञान प्राप्ति इनको कब हुई थी? बारह वर्ष बाद बयालीस वर्ष की अवस्था में इनको ज्ञान प्राप्ति हुई थी। ज्ञान प्राप्ति किस स्थान पर हुई थी? देखिए, जृंबिका ग्राम था, वहाँ इनको ग्राम ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। किस नदी के किनारे? ऋजुपालिका नदी के किनारे। किस वृक्ष के नीचे? साल वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान प्राप्ति हुई थी। ज्ञान प्राप्ति के बाद इनको क्या कहा गया? केवलिन जिन निर्ग्रंथ। निर्ग्रंथ का अर्थ होता है बंधनों से मुक्त, अर्थात जो बंधनों से मुक्त हो उसको कहा जाता है निर्ग्रंथ। बौद्ध साहित्य में कहा गया है इनको क्या कहा गया है? निगंठनाथ का पुत्र इनको कहा गया है। प्रथम उपदेश इन्होंने अपना कहा दिया था? राजगृह के वित्तुलाचल पर्वत पर इन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया था।
जैन ग्रंथ आचारंग सूत्र में महावीर की तपस्या तथा काया क्लेश का वर्णन मिलता है। ज्ञान प्राप्ति के बाद महावीर ने चंपा, वैशाली, राजगृह, श्रावस्ती, अंग, कौशल, विदर्भ, मगध आदि राज्यों एवं नगरों का भ्रमण कर जैन मत का इन्होंने प्रचार प्रसार किया था। फिर देखिए, केवल्य या ज्ञान प्राप्ति के बाद महावीर ने राजगृह में सर्वप्रथम मेघ कुमार को दीक्षा दी। कौशाम्बी में उन्होंने राजा शतनिक के पुत्र उदयन को दीक्षा दी थी। ऐसा माना जाता है कि मगध के शासक अजातशत्रु और बिंबसार उनके संरक्षक थे। जो ये राजवंश का संरक्षण था, तो ये संरक्षण ही जैन धर्म के प्रचार प्रसार का सबसे बड़ा कारण जो था वो बना था। कलिंग नरेश खारवेल जैन धर्म का संरक्षक था। राष्ट्रकूट नरेश अमोघ वर्ष एक जैन संन्यासी बन गया तथा उसने रत्न मलिका नामक एक ग्रंथ की रचना की थी। कुषाण काल में मथुरा जैन धर्म का एक प्रमुख केंद्र था। गुजरात के चालुक्य नरेश कुमारपाल तथा जयसिंह सिद्धराज दोनों ही जैन धर्म के महान संरक्षक थे। उनके बाद जैन धर्म का पतन जो था वह आरंभ हो गया था। बाद में जैन धर्म शेरपंथ एवं सुमैया संप्रदाय में विभाजित होकर पतोन्मुख हो गया था। तीस वर्ष लगातार जैन मत का प्रचार करने के बाद बहत्तर वर्ष की आयु में चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में राजगृह के समीप स्थित पावापुरी नामक स्थान पर इनको निर्वाण प्राप्त हुआ था, अर्थात इनकी मृत्यु हुई थी। जो महावीर स्वामी हैं तो इनकी बहत्तर वर्ष की आयु में चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में राजगृह के समीप पावापुरी नामक स्थान पर इनकी मृत्यु हुई थी। मल्ल राजा सस्तीपाल के राजप्रसाद में महावीर स्वामी को निर्वाण प्राप्त हुआ था, अर्थात इनकी मृत्यु हुई थी। फिर ये देखिए, अपने पूर्वगामी तीर्थंकर पार्श्वनाथ द्वारा दिए गए चार महाव्रतों में महावीर ने पांचवा महा पांचवा व्रत ब्रह्मचर्य जोड़ा था। जो पांच महाव्रत हैं वो कौन से हैं देखिए, अहिंसा, सत्य, अमृषा, अपरिग्रह, अस्तेय और ब्रह्मचर्य। जो सबसे पहला अहिंसा है देखिए, तो इसमें क्या कहा गया है, हिंसा से बचने की बात कही गई है और ये जो है जैन धर्म का वास्तविक सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्रत है जो अहिंसा है। और सत्य वो अमृषा जो है, तो इसमें जो है हमेशा सत्य बोलने, मधुर बोलने की बात की गई है।
फिर है अपरिग्रह। इसमें अपरिग्रह में जो है देखिए सभी प्रकार की जो संपत्ति है उसके अर्जन से बचने की बात कही गई है, अर्थात संपत्ति का अर्जन या उसे इकट्ठा ना करें। फिर है अस्तेय, किस अस्तेय मतलब इसमें जो है बिना किसी की अनुमति के उसका कोई भी सामान ना लेने के लिए कहा गया है, अर्थात चोरी करने के लिए मना किया गया है इसमें। फिर है ब्रह्मचर्य। ये पांचवा महा जो पांचवा व्रत था ये किसने जोड़ा था? महावीर स्वामी ने जोड़ा था। और इसमें जो है भिक्षुओं को पूरी तरह से ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करने की बात कही गई है। और, और देखिए जो गृहस्थ जीवन व्यतीत करते हैं तो उन जैनियों के लिए जो ये बाकी के चार व्रत हैं तो इन व्रतों की कठोरता में कमी करके उसे क्या कहा गया? अणुव्रत नाम दिया गया था। फिर जो है देखिए जो जैन धर्म है तो उसमें आठ प्रकार के विवाह का वर्णन है। तो आठ विवाह कौन कौन से हैं? ब्रह्म विवाह, ये कौन सा है? समान वर्ण में विवाह, मतलब जिस वर्ण की वधु होगी उसी वर्ण, उसी वर्ण का वर होगा। देव विवाह, यज्ञ कर्म करने वाले के साथ कन्या का विवाह। फिर है आर्ष विवाह, कन्या के पिता को वर एक जोड़ी बैल प्रदान करता है। प्रजापत्य विवाह, बिना लेन देन के योग्य वर से विवाह। असुर विवाह, कन्या को उसके माता पिता से खरीद लिया जाता था। जो ये असुर विवाह होता था इसमें क्या होता था कि कन्या को जो है उसके माता पिता से खरीद लिया जाता था। गंधर्व विवाह, प्रेम संबंधों के आधार पर जो होता था वो होता था गंधर्व विवाह। फिर है राक्षस विवाह, पराजित राजा की पुत्री, बहन या पत्नी से उसकी इच्छा के विरुद्ध जो विवाह किया जाता था वो कौन सा होता था? राक्षस विवाह वो होता था। पैशाच विवाह, यह विवाह प्रायः विश्वासघात द्वारा किया जाता था। जो देखिए स्मृतियां हैं तो उन स्मृतियों में जो है ब्रह्म विवाह, देव विवाह, आर्ष विवाह और प्रजापति विवाह जो है ये चार प्रकार के विवाह को ही मान्यता प्राप्त है। फिर है जैन धर्म के त्रिरत्न। जैन धर्म में पूर्व जन्म के कर्मफल को समाप्त करने के लिए इस जन्म के कर्मफल से बचने के लिए तीन रत्नों के पालन की बात कही गई है। कौन कौन से है वो? सम्यक श्रद्धा मतलब सच में विश्वास, सम्यक ज्ञान सच का ज्ञान, सम्यक आचरण सच सचरित्रता तथा सदाचरण का पालन करते हुए बाह्य जगत के विषयों के प्रति सम सुख दुख भाव से उदासीनता ही सम्यक आचरण है। फिर है जैन धर्म में मोक्ष एवं निर्वाण निर्वाण प्राप्ति के लिए कठिन तपस्या एवं काया क्लेश की बात की गई है। काया क्लेश के अंतर्गत जैन ग्रंथ परिशिष्ट परमन ने यह उल्लेख मिलता है कि मौर्य साम्राज्य में चंद्रगुप्त मौर्य के काल में 12 वर्ष का अकाल पड़ा। इससे निपटने में असफल रहने पर वो अपने गुरु भद्रबाहु के साथ कर्नाटक स्थित श्रवण बेलगोला में चला गया, जहां वो अपने शरीर का उसने परित्याग किया। पार्श्वनाथ वस्त्र धारण कर धारण के समर्थक थे, जबकि जो महावीर थे वह वस्त्र त्याग के समर्थक थे। महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह क्या है? सिंह है। फिर देखिए, जैन धर्म संसार की वास्तविकता को स्वीकार करता है पर सृष्टिकर्ता में के रूप में ईश्वर को नकारता है। जो जैन धर्म है तो वह ईश्वर को नहीं मानता है, ईश्वर को नकारता है। महावीर स्वामी ने वर्ण व्यवस्था की निंदा की है। महावीर पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करते थे। महावीर स्वामी ने यज्ञ और वेद यज्ञ और वेद की प्रमुख प्रामाणिकता को स्वीकार नहीं किया है इन्होंने। महावीर स्वामी की मृत्यु के करीब 200 साल बाद जैन धर्म दो भागों दिगंबर श्वेतांबर में विभाजित हो गया था। देखिए, जो ये स्थूलभद्र थे तो इनके समय में जो था मगध में 12 वर्षों का भीषण अकाल पड़ा था और भद्रबाहु जो थे वो तो अपने शिष्यों को साथ कर्नाटक चले गए थे, लेकिन जो स्थूलभद्र थे ये अपने शिष्यों के साथ मगध में ही रुक गए थे। और जो भद्रबाहु जब वापस आए वहाँ से तो उन्होंने स्थूलभद्र को मानने से इनकार कर दिया और इस इनका इस प्रकार जो है जो ये जैन धर्म था ये दो भागों में विभाजित हो गया था। जो श्वेतांबर लोग थे मगध में ही रह गए थे और जो ये ये जो थे ये क्या करने लगे थे, श्वेत वस्त्र धारण करने लगे थे और जो दिगंबर थे वो लोग क्या थे, वो नग्न रहने लगे थे। कार जो है ये जो जैन धर्म था ये दो भागों में विभाजित हो गया था, श्वेतांबर और दिगंबर। फिर देखिए, जैन धर्म के समर्थक राजाओं में उदयन, बिंबिसार, अजातशत्रु, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार एवं खारवेल का जिक्र मिलता है। इस धर्म के प्रधान केंद्र के रूप में मथुरा एवं उज्जैन का उल्लेख मिलता है। मथुरा में कंकाली टीला से प्राप्त मूर्तियां जो हैं वो जैन धर्म से संबंधित हैं। आरंभ में जैन धर्म में मूर्ति पूजा का प्रचलन नहीं था, लेकिन कालांतर में श्वेतांबर संप्रदाय के लोगों ने महावीर स्वामी की एवं अन्य तीर्थंकरों की पूजा करनी जो थी वो शुरू कर दी थी। किसने? श्वेतांबर श्वेतांबर संप्रदाय के जो लोग थे उन्होंने।
फिर देखिए, जैन मतानुयायी कृषि एवं युद्ध के विरोधी थे। वाणिज्य एवं व्यापार को इन्होंने महत्व दिया था। कृषि और युद्ध के विरोधी क्यों थे? देखिए, क्योंकि कृषि और युद्ध में क्या होता है, जीवों की हत्या होती है और हिंसा होती है। और वाणिज्य और व्यापार को इन्होंने इसलिए महत्व दिया था क्योंकि इसमें जीवों की हत्या और हिंसा नहीं होती है, उसकी संभावना जो है इसमें बहुत कम रहती है। फिर देखिए, जैन मतावलंबियों ने आम बोलचाल की भाषा प्राकृत को अपनाया था। जैन धर्म के धार्मिक ग्रंथ अर्धमगधी भाषा में लिखे गए थे। किस भाषा में लिखे गए थे? जो जैन धर्म के धार्मिक ग्रंथ है ये है अर्धमगधी भाषा में लिखे गए थे। बाद में इसी भाषा से किस भाषा का विकास हुआ था? अपभ्रंश भाषा का विकास हुआ था। जैन धर्म का महत्वपूर्ण ग्रंथ कल्पसूत्र संस्कृत में लिखा गया था। पांचवी सदी में कर्नाटक में बने जैन मतों को क्या कहा गया था? बसदिस कहा गया। जैन साहित्य को क्या कहा जाता था? आगम कहा जाता था। स्थापत्य कला में जैनियों के महत्वपूर्ण योगदान के रूप में जो है हाथी गुफा मंदिर, ये कहाँ पर है हाथी गुफा? उड़ीसा में है ये हाथी गुफा मंदिर उड़ीसा में है। फिर है दिलवाड़ा मंदिर, ये कहाँ है? राजस्थान में माउंट आबू में। फिर है गोमतेश्वर प्रतिमा, ये कहाँ है? कर्नाटक में है। और जो है इसमें खजुराहो में निर्मित पार्श्व आदिनाथ का मंदिर इसमें उल्लेखनीय है। जैन धर्म ग्रंथ समराई समराइच कहा में भारतीय व्यापारियों की कटाह द्वीप की कठिन समुद्र यात्रा का वर्णन मिलता है। फिर देखिए जैन तीर्थंकर एवं उनके प्रतीक चिन्ह। तीर्थंकर क्या होते हैं? देखिए, जिनकी शिक्षा दीक्षा पर जो है पूरा धर्म जो होता है पूरा वो चलता है, वो तीर्थंकर होते हैं। और जो जैन धर्म है तो इसके कितने तीर्थंकर थे? 24 तीर्थंकर थे। सबसे पहले कौन थे? ऋषभदेव, इनका प्रतीक चिन्ह क्या था? सांड। अजितनाथ थे, इनका था हाथी। संभवनाथ जो थे तीसरे तीर्थंकर, इनका प्रतीक चिन्ह था घोड़ा। फिर अभिनंदन जो थे तो इनका कड़ी था। सुमतिनाथ जो थे इनका प्रतीक चिन्ह सारस था। पद्म प्रभु का कमल था। सुपार्श्वनाथ का स्वास्तिक था। चंद्र प्रभु का चंद्र था। सुविधिनाथ का मकर।
जो शीतलनाथ थे इनका श्रीवत्स था, श्रेयांसनाथ का गेंडा था, वासुपूज्य का भैंस, विमलनाथ का सूकर, अनंतनाथ का बाज, धर्मनाथ का वज्र, शांतिनाथ का हिरन, कुंथुनाथ का बकरा, अरनाथ का नंदावर्त था, मल्लीनाथ का कलश था, मुनि सव्रत का कच्छप था, नेमिनाथ का नीलकमल, अरिष्ट नेमी का शंख, पार्श्वनाथ का सर्प और महावीर स्वामी जो थे उनका सिंह था। फिर आता है देखिए जैन संगीतियाँ। संगीतियाँ क्या होती हैं? देखिए धार्मिक सुधार का कार्य होता है, सभा होती है ये, और धार्मिक सुधार का काम जो होता है वो इसमें किया जाता है, या कुछ चीज़ें जो होती हैं जैसे जोड़ी जाती हैं वो इसमें होती हैं। तो जो जैन धर्म है उसकी दो संगीतियाँ थी, कौन-कौन सी? प्रथम और द्वितीय दो संगीति हुई थी। और जो ये प्रथम संगीति थी ये कब हुई थी? 322 से तीन सौ अट्ठानवे बीसी में यह हुई थी। किस जगह हुई थी ये? पाटलिपुत्र में हुई थी। अध्यक्ष कौन थे उस टाइम इसके? स्थूलभद्र इसके अध्यक्ष थे उस टाइम। शासक कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में यह प्रथम जैन संगीति जो थी वह हुई थी। और इसमें क्या कार्य हुआ था? देखिए जैन धर्म का दो भागों में विभाजन हुआ था, श्वेतांबर और दिगंबर। और क्या था? बारह अंगों का प्रणयन इसमें हुआ था, जो प्रथम जैन संगीति थी। फिर जो सेकंड थी वो किस टाइम हुई थी? वो 512 में हुई थी। वो किस स्थान पर हुई थी? वल्लभी में हुई थी। अध्यक्ष कौन थे इसके? देवार्धिगणी इसके अध्यक्ष थे। और इसमें क्या कार्य हुआ था? जो चौरासी आगमों की संख्या इसमें नियत की गई थी और धार्मिक जो ग्रंथ थे, जो जैन धर्म के धार्मिक ग्रंथ थे, उनको लिपिबद्ध किया गया था। इसी के साथ जो है देखिए ये हमारा आज का जो जैन धर्म है ये यहाँ कंप्लीट होता है। और इस वीडियो में जो है जैन धर्म से संबंधित जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ थी वो सभी इसमें दी गई हैं। और कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी।